नमस्कार दोस्तो आप सभी का आउसदी एंड हिल्थ में स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो मा बात करने वाले हैं बदाम विगो कर क्यों खाना चाहिए दोस्तो आप जानते है बदाम जो है सिहत के लिए बहुत ही फायदे बंद होता है पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि बदाम को भीगो कर ही खाने की सला क्यों दी जाती है हम सभी अपने घरों में ऐसा करते है लेकिन कभी ये नई सोचते कि आखिर इस तरह ही क्यों बदाम खाने चाहिए आज हम आपको जानकारी देगे इसी की बारे में आप इस वीडियो को बिना स्क्रिप्ट की हुए लाश्ट तक देखे अगर आपको आयरवेदिक जड़ी बुटी और दवा से संबन्दी जानकारी चाहिए तो चैनल को जरू सस्क्राइब कर ले दोस्तो बादाम में कई विटामिन्स और मिनरल्स पाय जाते हैं यह विटामिन्स E, जिंक, कैल्सियम, मैगनेसियम यह सब जो है विटामिन्स और मिनरल्स मिले होते हैं इन सभी पोशर तत्तों का पूरा फाइदा मिल सके इसके लिए बादाम को रात भर भीगों का रखना अच्छा मना जता है अगर आप भीगे हुए बादाम का सेवन करते हैं तो या जो है आपके सेहत के लिए बहुत ही फाइदे मन्द होगा या जो है आपके पाचन क्रिया को ठीक बनाएगा आपके पेट में बन रहे गैस कब्ज की समस्या हो या तोचा से जूड़ी समस्या हो आपके चेहरें को निखारेगा इसकी से जूड़ी समस्या में भी फाइदे मन्द है